नमश्का दोस्तों ये तो हम जानते हैं कि तेजस्वी प्रकाश का रोका हो चुका है और साती साथ हम ये भी जानते हैं कि तेजस्वी प्रकाश को चुन्री भी चड़ा दी है करन कुंद्रा की मौमीने अब आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जाते जाते तेजस्वी के कान में कुछ ऐसी बाते कही गई है जिसे सुनकर तेजस्वी शर्मा गई प्रतिक्ष दर्शी जो हाँ पर मौझूद थे उन्होंने ये बात का खुलासा किया है स्वागत है आपका मेरे अपने चैनल का लिक हजाना में मैं हूँ आपका यारोका यार आपका होस्ट राहुल भोट चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें और अगर आपने मुझे इंस्सेग्राम पर फॉलू नहीं किया है लिंक देस्क्रिप्शन में है दोस्तों ये बात हमको बता है कि कल बीती रात तेजस्वी के घर पे यानि कि ये जो गोरेगों वाला घर है बहां पर पहुँच गए करन कुद्रा और अपने उनके माता पिता करन कुंद्रा के मात पिता समान लेकर पहुंचे हैं और ऐसे मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ दोस्तों तो तेजस्वी प्रकाश जो है वो करन के साथ कल के दिन रोके पे बैठी दिया और रोका बेसिकली हो चुका है और खबर ये भी आ रही है कि एप्रिल मही में उनकी शादी हो जाएगी यार गर्मियों में मत करना शादी बहुत जादा गर्मी लगती है अब आप लोगों को बताना चाहता हूँ दोस्तों तो तेजस्वी प्रकाश को रोका तो कर दिया है का रोका तो हो गया लेकिन जाते-टे आंडी जी ने और करनकुंद्रा की महीं उनके काँवे की सी बात करें तो करन कुंदा को समझ नहीं है लड़कियों की और जब तो उसकी लाइफ में आई तो डेफिनेटली उसके साथ अच्छा ही अच्छा होगा यहां पर दोस्तों प्रतिक जश्चियों ने यह भी बाते बताई कि तेजस्वी प्रकाश के कान में आंडी जी ने यह भी बात बोली है कि अब बस जल से जल उनकी शादी हो जाए और उनको छोटा करन देखने को मिल जाए जहां दोस्तों आप को बतातों तो बेसिकली इंडिया का ऐसे ही है सिस्टम जहां पर शादी होते ही लोग expect करते हैं कि बेबी हो जाए अब देखते हैं कि तेजस्वी प्रकाश और करन कुंतरे इस पर क्या reaction लेते हैं So, दोस्तों आप लोगों को क्या है कहना इस बारे में, comment करके जबर बताएं चलता हूँ मैं अपना खयाल रखें और जो भी update, जिस तरीके की बाते पता चलेंगी मैं आपको सारी ही बाते बताऊंगा Bye Bye